हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों। आज के इस टॉपिक के अंदर हम सीखने वाले हैं MS Access 2013 में Form Design कैसे करें। सो दोस्तों, उसके लिए हम चलते हैं MS Access। MS Access में हमारे पास एक सैलरी डिटेल है, इससे हम एक क्या करने वाले, Form Design करने वाले हैं। तो हमें क्या करना है, क्रिएट में जाना है। क्रिएट में जाके यहाँ पे फॉर्म्स, फॉर्म्स डिज़ाइन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप फॉर्म्स डिज़ाइन पे क्लिक करते हो तो आपके पास एक फॉर्म्स की तैयार हो जाता है डैशबोर्ड। डैशबोर्ड को आप छोटा बड़ा जैसी आपकी मर्जी है, जैसा करना चाहो आप कर सकते हो। बड़ा करना चाहो बड़ा कर सकते हो, छोटा करना चाहो छोटा कर सकते हो। और उसके बाद जैसे ही आप Form Design पे क्लिक करते हो तो तीन चीज़ें आपके पास आ जाती है, डिज़ाइन, अरेंज और फॉर्मेट। डिज़ाइन के अंदर आप डिज़ाइनिंग कर सकते हो, अरेंज के अंदर इन चीज़ों से अरेंज कर सकते हो, रो कॉलम्स ये वो, और फॉर्मेट के अंदर आप उसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हो। तो सबसे पहले डिज़ाइनिंग, डिज़ाइनिंग के अंदर हमें क्या करना है, हाँ यहाँ से आप अपना जैसे हेडर फुटर दिया हुआ है तो आप अपना लोगो डाल सकते हो, टाइटल, डेट एंड टाइम डाल सकते हो। यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो, यहाँ से आप ऐड एग्जिस्टिंग फील्ड, यहाँ से हम स्टार्ट होता है हमारा फॉर्म। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं, ठीक है, है ना। जैसे ही तो जैसे क्लिक करते हैं ये, तो यहाँ पे फील्ड लिस्ट आ जाती है और जैसे इस पर क्लिक करता हूँ तो शो टेबल हो जाएगी। जो ये टेबल है मेरी वो यहाँ पे शो हो जाएगी। हमें किस का बनाना है, एम्प्लॉय डेटा का बनाना है। तो इस पर हम क्या करते हैं, इस प्लस को खोल लेते हैं और जैसे ही हमें डेटा चाहिए वो वो डेटा हम यहाँ पे डालते जाते हैं। जैसे यहाँ से ड्रैग करके डाल सकते हो, जैसे एम्प्लॉय आईडी हो गई यहाँ पे। जैसे मैं एम्प्लॉय आईडी को ड्रैग करता हूँ तो ये देखिए एम्प्लॉय और एम्प्लॉय आईडी, ठीक है। और जैसे मान लो मेरे को स्पेस या जो भी चाहिए है ना, इनके बीच, या जो आपकी मर्जी है ना, आप इनको छोटा या बड़ा जो आपकी, ये देखो थोड़ा जैसे आपके मतलब करना चाहो कर सकते हो, वो हम आगे बताऊंगा मैं आपको। पहले मैं आपको एक फॉर्म को मतलब पैटर्न बता रहा हूँ कि इसका काम क्या होता है। जहाँ आपकी मर्जी है ड्रैग कहीं पे भी कर सकते हो, ये लो, ज़रूरी नहीं है कि मैं जहाँ करूँगा वहीं पे। ये बेसिक सैलरी को हम थोड़ा सा, सॉरी, ओके ओके ठीक है, ये बेसिक सैलरी पीएफ इसके नीचे दे देते हैं थोड़ा सा, ठीक है, टोटल सैलरी, ठीक है, और जैसे मेल तो ये यहाँ पे डाल दिया, यहाँ यहाँ जैसे आपकी मर्जी है जहाँ पे डाल सकते हो। इसके बाद क्या करते हैं, हम सेव कर लेते हैं फॉर्म्स को और ओके कर देते हैं। जैसे ही हम ओके करते हैं फॉर्म्स को, पहले इनको सबको क्लोज कर देते हैं, तो यहाँ पे एक फॉर्म बन गया। इस पर डबल क्लिक करते हैं तो ये देखिए फॉर्म्स का पैटर्न जो जैसा आपने डिसाइड किया था कि जैसा आना चाहिए वैसा आना चाहिए। यहाँ पे ये देखो कुछ गड़बड़ भी हो रही है, तो आप क्या कर सकते हो, इसको डिज़ाइन व्यू में जाके आप चेंज भी कर सकते हो कि ये स्पेस इनका जो आपकी मर्जी है, ठीक है। ये चीज़ें, एक सेकेंड, ठीक है, ये चीज़ें आप अलग कर सकते हो, आपकी मर्जी है। थोड़ा सा इसको पीछे कर देते हैं, ठीक है, और यहाँ से ऊपर वाले को पकड़ के इसको अलग कर देते हैं। ठीक है, ये लो, जैसे आप, जैसे ही आप सेव करोगे और डबल क्लिक करोगे, ओके, इसको हम डिज़ाइन व्यू से क्लोज करके डबल क्लिक करते हैं तो ये देखो एम्प्लॉय नेम और ये आपका चेंज हो गया। जैसे मतलब आपकी मर्जी है जहाँ पे जो लगाना चाहते हो, इनकी कलरिंग कलर वगैरह कर सकते हो, वो हम आगे सीखेंगे। सो, कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ से आप जैसे मान लो ये देखो, आप आके जो भी आप अपने रिकॉर्ड देख सकते हो, जो भी आपकी जैसे भी डेटा आप सब देख सकते हो। सो, कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी दबा दे। थैंक यू दोस्तों।